हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में career bhai में। दोस्तों बात आज कर रहे हैं कि mindtree ये जो कंपनी है इसके अंदर अगर आपको आ, काम पाना है, वहाँ पर जॉब चाहिए आपको, तो वो आप कैसे पाएंगे। तो इनकी जो off-campus drive होती है उसकी एक पूरी प्रोसेस कैसे कंडक्ट की जाती है ये मैं आपको विस्तार से बताने वाला हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए नए वीडियो सबसे पहले देख सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों बात यह है कि यहाँ पर जो है वो क्योंकि ये एक off-campus drive है तो इसके अंदर जो है वो कुछ एक्सपीरियंस लोग भी आ सकते हैं। तो अगर आपको थोड़े ऊंचे पोस्ट का सॉफ्टवेयर इंजीनियर के तौर पर लगना है तो इसके लिए थोड़े एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और जो प्रोसीजर है वो अलग है, तो उसको हम पहले समझ लेते हैं और बाकी के जो फ्रेशर्स बच्चे आते हैं उनके लिए क्या प्रोसेस है ये हम बाद में समझेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपका ग्रेजुएशन बीई या बीटेक होना चाहिए और आपका जो परसेंटेज है वो 65% अबव होना चाहिए और ये 65% अबव जो है वो आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए और 10वीं से लेकर के आपके ग्रेजुएशन के ईयर तक जो है या ग्रेजुएशन के एक ईयर पहले तक का आपका जो पूरा रिकॉर्ड है उसके अंदर कम से कम 60% मार्क आपको कंसिस्टेंट चाहिए, वो भी फर्स्ट अटेम्प्ट में। ऐसा नहीं है कि 10वीं फेल हो गया दूसरी बार अटेम्प्ट दे दिया तो 60% मार्क आ गए, ऐसा नहीं चलेगा। फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको जो है वो 60 या 60 अबव परसेंटेज जो है वो होने चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर बैकलॉग की भी पॉलिसी इन्होंने क्लियर कर रखी है कि एक बैकलॉग जो है वो अलाउड है, लेकिन जब आप इनके यहाँ पर काम पर लगेंगे उससे पहले पहले वो बैकलॉग जो है वो क्लियर हो जाना चाहिए। इसके अलावा एकेडमिक गैप के बारे में भी इन्होंने पर्टिकुलरली रूल बना रखे हैं और उनका रूल ये है कि एक साल की गैप अगर है तो उसे मंजूर किया जा सकता है और वो एक साल की गैप भी अगर आपकी इंजीनियरिंग के ग्रेजुएशन के दौरान है तो नहीं चलेगी। अगर आप 10वीं से लेकर के 12वीं तक कहीं पर भी वन ईयर की गैप लेते हैं तो फिर बात अलग है, उसको कंसीडर किया जा सकता है और वो भी सिर्फ एक साल की ही गैप होनी चाहिए। इसके अलावा कुछ स्पेसिफिक IT stream के ही बच्चे यहाँ पर एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर के तौर पर लिया जाता है। उसमें आता है फिर इंफॉर्मेशन साइंस और कंप्यूटर साइंस, इनके अंदर की भी सर्किट स्ट्रीम्स है, उसके बारे में भी वो काफ़ी ज़्यादा पर्टिकुलर है। तो इसमें electronics and communication, electrical engineering, electrical and electronic engineering, electronics and instrumentation, electronics and telecommunication या सिंपली टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग अगर आपने किया है तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस मिलने वाला है। अब इनकी जो है वो एक प्रोसीजर क्या होती है, किस तरीके से इनको सिलेक्ट किया जाता है। टेक्निकल स्क्रीनिंग होगा, टेक्निकल डिस्कशन होगा, उसके बाद जो है वो एचआर का इंटरव्यू होगा और ये सारे राउंड में से अगर आप क्लियर कर जाते हैं तो आपको वहां पर नौकरी पर रखा जाएगा। जो स्टार्टिंग पैकेज है वो साढ़े तीन लाख का आपको ऑफर किया जाएगा और डेजिग्नेशन आपको ऑब्वियसली सॉफ्टवेयर इंजीनियर होगा। कंपिटेंसी आपकी बैंड सी वन की होगी। स्टाइपेंड यानी कि पर मंथ की सैलरी तकरीबन बाईस हजार मिलेगी। सर्विस एग्रीमेंट भी आपको इनके साथ करना पड़ेगा जो कि होगा दो साल का। और इसके अलावा आप प्रमोशंस और इंक्रीमेंट के लिए जो भी एचआर के रूल्स हैं उसके हिसाब से वहां पर एलिजिबल रहेंगे। अब बात करते हैं कि जो फ्रेशर बच्चे आ रहे हैं 2021 बैच के, तो उनके लिए प्रोसीजर क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए ग्रेजुएशन जो है, कोई भी ग्रेजुएट या post graduate B, BTech, MBA, MCA, ME या एमटेक स्ट्रीम का यहाँ पर चलने वाला है। जॉब लोकेशन आपकी जो है वो पूरे इंडिया के अंदर कहीं पर भी हो सकती है और हाल फिलहाल यहाँ पर जो है वो 2018, 19, 20 और 21 ये चारों सालों के जो पास आउट बच्चे हैं उनको यहाँ पर अलाउ किया जा सकता है। तो दोस्तों इनकी प्रोसीजर क्या होगी, तो कुछ कुछ सॉफ्टवेयर इंजीनियर जैसी ही इनकी प्रोसीजर है। तो यहाँ पर आपके सबसे पहले एक रिटर्न टेस्ट होगी, उसके बाद एक कोडिंग की टेस्ट होगी, फिर टेक्निकल इंटरव्यू होगा और फिर एचआर का इंटरव्यू होगा। तो ये जो चार स्टेजेस हैं इनसे आपको गुजरना पड़ेगा और इनको आपको क्लियर करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर डॉक्यूमेंटेशन की बात करूँ कि यहाँ पर अगर आपको नौकरी पानी है तो कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, तो यहाँ पर आपकी एसएससी की मार्कशीट यहाँ पर देनी पड़ेगी, एचएससी की भी मार्कशीट यहाँ पर सबमिट करनी पड़ेगी, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के सारे सेमेस्टर्स के जो मार्कशीट है वो यहाँ पर देने होंगे। कोई भी आपका photo ID proof government approved या गवर्नमेंट ने इशू किया हुआ फोटो आईडी प्रूफ यहाँ पर लगने वाला है। इसमें पैन कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं या कॉलेज आईडी भी दे सकते हैं, मेरे ख्याल से आधार कार्ड भी आप दे सकते हैं। नया बना हुआ आपका रेज्यूमे भी होना चाहिए जिसके अंदर आपकी सारी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मौजूद हो। तो ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको वहां पर एग्जाम के वक्त में भी कैरी करने पड़ेंगे। बात करें अगर इन सारे राउंड्स की, ये एक पहली रिटर्न टेस्ट होती है तो वहां पर आपको इंग्लिश वोकैबुलरी और बाकी ग्रामर से रिलेटेड सवाल जो है वो पूछे जा सकते हैं। दूसरी जो टेस्ट आपको देनी होती है वो कोडिंग से रिलेटेड टेस्ट है, तो इसके अंदर जो है वो आपको कोडिंग से रिलेटेड सारे सवाल पूछे जाएंगे। आपको जो है वो एक कोडिंग की लैंग्वेज चूज करनी पड़ेगी जिसके अंदर ही आपको सवालों के जवाब देने होते हैं। इसके बाद आपका एक टेक्निकल इंटरव्यू भी होता है जिसके अंदर भी आपको सारे टेक्निकल चीज़ों के बारे में पूछा जाएगा, नए नए डोमेन्स जिसके अंदर आपने स्पेशलाइजेशन किया है, ओ पी एस के बारे में पूछ सकते हैं या नई नई कोडिंग लैंग्वेजेस के बारे में पूछ सकते हैं, जो लैंग्वेजेस आपने सीखी है उसके बारे में पूछ सकते हैं, नए नए टेक्नोलॉजीज़ के बारे में पूछ सकते हैं। तो ऐसे सारे तमाम सवाल जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। और ये वाला जो सेक्शन होता है या राउंड होता है वो औरों के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि एक तो पहली बात आप वन टू वन बैठे हुए हैं, इंटरव्यू कर रहे हैं और जो इंटरव्यू लेने वाले लोग हैं उन्होंने हज़ारों लाखों इंटरव्यू लिए हुए होते हैं और उनका खुद का टेक्निकल नॉलेज काफ़ी ज़्यादा एडवांस होता है। तो इसकी वजह से वहाँ पर कुछ आड़े टेढ़े सवाल भी पूछे जा सकते हैं, कुछ ट्रिकी सवाल पूछे जा सकते हैं, कुछ मुश्किल भी हो सकते हैं। तो इसकी वजह से ये सेक्शन थोड़ा सा यहाँ पर जो है वो मुश्किल होता है और बहुत से बच्चे जो है वो दुर्भाग्यवश यहाँ से रिजेक्ट हो जाते हैं। तो इसकी वजह से इसका आपको खास ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद भी आपको एक एचआर का इंटरव्यू देना पड़ेगा जिसके अंदर नॉर्मल सवाल होंगे। एचआर इंटरव्यू के अंदर जो नॉर्मल सवाल पूछे जाते हैं इसके ऊपर मैंने अलग से video भी बना करके रखे हैं, आप मेरे चैनल के ऊपर जा करके उनको भी देख सकते हैं या मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। अलग अलग तरीके के जो मोस्ट कॉमन सवाल हैं उनके ऊपर मैंने video बनाए हैं और साथ में ये भी बताया है कि आखिर ये सवाल पूछे क्यों जाते हैं, इसके पीछे मकसद क्या होता है, क्या वो आपसे आखिर सुनना चाहते हैं और इसको आप बिल्कुल ग्रेसफुली जवाब कैसे देंगे जिससे कि आपका जो इंप्रेशन है वो अच्छा जाएगा और आपको जॉब मिलने में आसानी होगी। तो बस दोस्तों ये है पूरी इनकी प्रोसीजर अगर आपको यहाँ पर mindtree के अंदर नौकरी पानी है। तो बस दोस्तों आज के video में इतना ही। I hope ये video आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको video पसंद आया है तो video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।